हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, अभी अभी एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से धारा 497 के ऊपर, जिसमें कि 497 को सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म कर दिया है, जो कि ये कहता है कि शादी के बाहर जो अवैध संबंध होते हैं वो अब एक अपराध नहीं होगा। व्यभिचार यानी कि Audltery, Audltery यानी कि शादी के बाहर के जो शारीरिक संबंध पर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने पांच जजों की बेंच ने अपनी सहमति से व्यभिचार यानी कि Audltery की धारा को ख़त्म कर दिया है। बेंच की सदस्य जस्टिस इंदु मल्होत्रा ने कहा है कि मैं धारा 497 को खारिज करती हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि ये कानून एक सौ सत्तावन साल पुराना है, हम टाइम मशीन लगाकर पीछे नहीं जा सकते। हो सकता है कि जिस वक्त ये कानून बना था उसकी अहमियत रही थी, लेकिन अब वक्त बदल चुका है। किसी भी व्यक्ति को सिर्फ एक नया साथी चुनने के लिए जेल नहीं भेजा जा सकता। जस्टिस दीपक मिश्रा और जस्टिस खनविलकर ने अपना फैसला पढ़ते हुए कहा कि व्यभिचार यानी कि Audltery अब अपराध नहीं हो सकता। कोर्ट ने चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के कई देशों में Audltery अब अपराध नहीं है, इसका हवाला दिया। कोर्ट ने ये भी कहा कि धारा 497 मनमाने अधिकार भी देती है। फैसला पढ़ते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पति पत्नी का मालिक नहीं है, महिला की गरिमा सबसे ऊपर है, महिला के सम्मान के खिलाफ आचरण भी करना गलत है। पत्नी 24 घंटे पति और बच्चों की ज़रूरत का ख्याल रखती है। कोर्ट ने ये भी कहा कि जहां नारी की पूजा होती है वहां पर देवता निवास करते हैं। सेक्शन 497 आदमी को मनमाने अधिकार देने वाला कानून है। ये आर्टिकल 21 जो कि गरिमा से जीवन जीने का अधिकार है उसके खिलाफ है। घरेलू हिंसा कानून में स्त्रियों को मदद मिली, लेकिन 497 भी क्रूरता करती है। जस्टिस रोहिंटन नरीमन ने कहा कि समानता का अधिकार सबसे अहम है, कानून महिला से भेदभाव नहीं कर सकता। ये जरूरी नहीं है कि हमेशा पुरुष ऐसे रिश्तों की तरफ महिला को खींचे। समय बदल चुका है और कोर्ट ने कहा कि जो Audltery है अपने आप में अपराध नहीं है। अगर इसके चलते आत्महत्या जैसी कंडीशन बन गई और कोई जुर्म हो तो इसे संशोधन की तरह देखा जाएगा। चलिए जानते हैं कि ये मामला क्या है जिसकी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही थी। केरल के जोसेफ शाइन ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करके आईपीसी के सेक्शन 497 को संविधान के लिहाज से गलत बताया था। याचिकाकर्ता के मुताबिक Audltery के लिए पाँच साल तक की सज़ा देने वाला ये कानून समानता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है।
याचिका में कहा गया कि इस कानून के तहत विवाहित महिला के संबंध बनाने वाले मर्द पर मुकदमा चलता है और औरत पर मुकदमा नहीं चलता, न उसे सजा दी जाती है। इसके साथ ही ये कानून पति को पत्नी के संबंध बनाने वाले पुरुष के खिलाफ मुकदमा करने का अधिकार देता है, लेकिन अगर पति किसी पराई महिला के साथ संबंध बनाए तो पत्नी उसकी शिकायत करने का अधिकार नहीं रखती। याचिकाकर्ता ने यह भी कहा कि ये धारा कहती है कि पति की इजाज़त के बिना उसकी पत्नी से किसी गैर मर्द का संबंध बनाना अपराध है। ये एक तरह से पत्नी को पति की संपत्ति करार देता है। जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि 497 महिला की गरिमा के खिलाफ है। महिला खुद पति के खिलाफ शिकायत नहीं कर सकती, उसका दर्जा पति की संपत्ति जैसा है। गुड वाइफ की अवधारणा में कमी है। ये औरत के व्यक्तिगत निर्णय को प्रभावित भी करता है। इस याचिका की सुनवाई के दौरान सरकार ने कोर्ट से इस याचिका को खारिज करने की मांग भी की थी। सरकार ने कहा था कि विवाह जैसी संस्था को बचाने के लिए ये धारा बहुत ज़रूरी है। सरकार ने बताया है कि आईपीसी की धारा 497 में ज़रूरी बदलाव पर वो खुद भी विचार कर रहे हैं। मामला law कमीशन के पास है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट इस मामले में दखल ना दे। चीफ जस्टिस ने सुनवाई के दौरान कहा था, भारत में विवाह को एक पवित्र बंधन माना जाता है। भारत में इस पवित्र बंधन के खिलाफ जाने वाले के लिए दंड का प्रोविजन समाज को सामान्य लगता है, लेकिन हमें ये देखना होगा कि अगर महिला और पुरुष दोनों ने मिलकर कुछ किया हो तो सिर्फ पुरुष को ही सजा देना सही नहीं है। इसके साथ ही बेंच के सदस्य जस्टिस इंदु मल्होत्रा ने कहा था, ये कानून पति की इजाज़त से गैर मर्द से शारीरिक संबंध बनाने की इजाज़त देता है। ऐसे मामलों में मुकदमा नहीं बनता। ऐसा लगता है जैसे पत्नी को पति की संपत्ति की तरह देखा जाता है। वहीं बेंच के सदस्य जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा था, अगर शादीशुदा पुरुष किसी अविवाहित लड़की से संबंध बनाए तो क्या होगा? इससे भी तो शादी का पवित्र बंधन प्रभावित होता है, लेकिन कानून पत्नी को इजाज़त नहीं देता कि वो पति के खिलाफ मुकदमा कर सके और अविवाहित लड़की का पति नहीं होता जो कि शिकायत दर्ज करेगा, यानी पुरुष मुकदमे से बच जाएगा। इसलिए सुनवाई के दौरान इस पूरी धारा को रद्द करने की मांग की गई थी। कहा गया है कि ऐसे संबंध कानूनन तलाक का आधार देते हैं। इसे सिविल मामले की तरह देखा जाना चाहिए। इसे अपराध की तरह देखना और किसी को जेल भेजना गैर ज़रूरी होगा। तो फ्रेंड्स, ये था अभी का हमारा वीडियो सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े फैसले के ऊपर, जिसमें कि धारा 497 को ख़त्म कर दिया गया है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और, और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगी आपको उसके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.